गर्मियाँ आ गई हैं और कच्चे आम भी मार्केट में काफ़ी आसानी से और काफ़ी सस्ते भी मिल रहे हैं। तो इसकी कुछ डिफरेंट और ख़ास रेसिपी बनाना तो बनता ही है है ना? अचार तो हम बहुत तरीक़ों का बना ही चुके हैं। तो चलिए आज थोड़ी सी डिफरेंट रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा। तो देर किस बात की, चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने तीन आम लिए हैं और मेज़रमेंट के हिसाब से देखेंगे तो हाफ़ के जी से थोड़े से कम हैं। तो इसे हमने साफ़ कर लिया है पानी से और अब इसका हम छिलका हटा लेते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें एकदम अच्छा कच्चा आम और थोड़ा सा खट्टा आम चाहिए होता है। तो अगर आम खट्टे रहेंगे ना तो उसकी ये जो रेसिपी बनती है वो बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए आम को तो हमने छील लिया है। अब यहाँ पर हमने लेना है ग्रेटर, यानी कि कद्दूकस थोड़ा सा बड़े होल वाला हमें इस्तेमाल करना है और इन सारे आमों को हमें क्या करना है ना, ग्रेट कर लेना है। तो ग्रेट हमें जो बड़े होल वाला है उसी से ग्रेट करना है ताकि इसके जो लच्छे हैं ना वो थोड़े से मोटे और लंबे और बड़े बड़े से दिखें। अगर आप बारीक वाले से ग्रेट करेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा पतले हो जाते हैं वो। तो चलिए अब इस आम को हम ग्रेट कर लेते हैं। वैसे आम के अचार की हमने बहुत सारी रेसिपीज़ अपने चैनल पर अपलोड की है, तो प्लीज़ आप एक बार चेकआउट कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो ये देखिए इस तरीके के बड़े बड़े से थोड़े मोटे हमें लच्छे चाहिए होंगे आम के। तो अब इसको हम इसी तरीके से कद्दूकस कर लेते हैं और जो आम के लच्छे हैं वो हमें रेडी हो जाएंगे। तो थोड़ा मोटे वाले से करिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए सारे आम को हम इसी तरीके से ग्रेट कर लेते हैं और ग्रेट करने के बाद इसे हमें धुलना नहीं है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो सारे आम को हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से इसके जो लच्छे हैं वो रेडी हो चुके हैं। तो इसे धूप में हमें रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो अब इसे हम रखते हैं साइड में और मसाला रेडी करते हैं। तो चलिए अब इसको साइड में रख के हम मसाले रेडी कर लेते हैं। तो उसके लिए हमने लेना है एक चम्मच मेथी दाना। चम्मच की साइज़ वही है नॉर्मल जो हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। तो उसी चम्मच से हमने लिया हुआ है मेथी दाना और दो चम्मच के जितना हमने लिया है धनिया। ये साबुत धनिया यानी खड़ी धनिया आप इसको बोल सकते हैं। एक चम्मच हमने सौंफ लिया है, ये बड़ी वाली सौंफ है, और एक चम्मच हमने जीरा इस्तेमाल किया है। तो अब इसमें थोड़े से हम डाल देते हैं सात से आठ जो है काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर कॉर्न। और इसे क्या करना है ना, मीडियम फ्लेम पे हमें इसे अच्छे से भून लेना है। इन सारे मसालों को यानी कि रोस्ट कर लेना है। अगर आप अचार के मसाले का वीडियो देखना चाहते हैं ना तो हमारे चैनल पर पहले से अपलोड है। वो अचार का मसाला बहुत ही परफेक्ट हमने बनाया हुआ है, आप कई सारी रेसिपीज़ में उसको ट्राई कर सकते हैं। तो हमारे चैनल पर जाकर आप चेकआउट कीजिएगा। वीडियो पसंद आएगी, हेल्पफुल लगेगी ना तो लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो इन मसालों को ना हमें धीमी आंच पर ही भूनना होता है। तो देखिए दो से तीन मिनट में ये काफ़ी अच्छे से भून चुके हैं। तो अब इसमें हमने ऐड करना है पीली वाली सरसों। तो ये मार्केट में ईज़िली मिल जाती है, अगर आपको नहीं मिलती है तो आप काली सरसों का इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। तो चलिए अब इसको भी हम केवल कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे, क्योंकि मसाले जो हैं वो हमारे ऑलमोस्ट रोस्ट हो चुके हैं। तो ये सरसों डालने के बाद केवल कुछ सेकंड के लिए इसे हम रोस्ट करेंगे बस। अब हम गैस को बंद कर देते हैं, वरना जो मसाले हैं ना वो जलने लगेंगे। तो अब इसको एक प्लेट में शिफ्ट कर लेते हैं और इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं।
तो जब ये मसाले थोड़े से ठंडे हो जाएँगे तब इसका हम दरदरा सा पाउडर बना लेते हैं। ये देखिए तो मसाले को हमने काफ़ी अच्छे से पीस लिया है। तो मसाला हम तो चलिए मसाला हमारा रेडी है। अब ग्रेट किए हुए आम को हम एक बोल में शिफ्ट कर लेते हैं ताकि सारे मसाले जो मिलाने में काफ़ी आसानी हो जाए और इसे ना तो पंखे की हवा में हमें सुखाना है, ना तो हमें धूप में डालना है। इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच के जितना डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर। कलर काफ़ी अच्छा आता है इससे। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डालेंगे। आम काफ़ी खट्टा है तो नमक थोड़ा सा ज़्यादा इस्तेमाल हमने करना है और खट्टे आम का ही इस्तेमाल कीजिएगा इस रेसिपी को बनाने के लिए तो बहुत ही बेहतर बनता है ये। तो नमक हमने ऐड कर दिया है। अब इसमें थोड़ी सी हींग ऐड कर देते हैं। तो हींग को हमने अच्छे से पीस लिया है, बारीक उसका पाउडर बना लिया है, फिर इस्तेमाल किया है। एक छोटा चम्मच इसमें कलौंजी डाल देते हैं, यानी कि मंगरेल भी इसको बोलते हैं। तो इसको हमने रोस्ट नहीं किया है, इसे हमने कच्चा ही डाला है। और यहाँ पे एक छोटा चम्मच डालेंगे काली वाली सरसों का पाउडर। तो पीली वाली सरसों भी हमने मसाले में इस्तेमाल की थी। अगर इसे आप लंबे समय तक स्टोर करके रखना चाहते हैं ना तो विनेगर का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। तो ये हमने एक चम्मच विनेगर लिया है, यानी कि सफ़ेद सिरका। ये भी मार्केट में काफ़ी आसानी से आपको मिल जाता है। तो बस अब इसमें डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्ची, यानी कि रेड चिली फ्लेक्स। थोड़ा सा तीखा और चटपटा तो होना ही चाहिए, है ना। आम काफ़ी खट्टा है तो तीखा और चटपटा तो अच्छा ही लगता है। तो पाँच से छः बड़े चम्मच इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तो इसे सरसों के तेल में ही बनाइएगा तो ये बहुत ही बढ़िया लगता है। तो ये घर का तेल है, इसीलिए हमने इसको गर्म नहीं किया है। मार्केट का तेल इस्तेमाल करें तो पहले उसे गर्म कर लें, फिर ठंडा करके इसमें डालें। तो बस अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेते हैं। तो आपने देखा है ना कि क्वांटिटी में मसाले काफ़ी कम है और तीन आम के लिए एकदम परफेक्ट मसाला है। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमारा ये बहुत ज़्यादा सुपर टेस्टी सा आम का जो ग्रेट वाला किया हुआ अचार होता है, यानी आम का लच्छा अचार भी आप इसको बोल सकते हैं, ये परफेक्ट तैयार हो चुका है। अब आप इसका कलर देखिए, इसका टेक्सचर देखिए, लग रहा है ना बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग। तो यकीन मानिए एक बार आप इसको बनाएंगे ना तो गारंटी है कि आपको ये इतना ज़्यादा पसंद आएगा ना कि हर साल आप इसको बनाना पसंद करेंगे। और बनाकर आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं, कोई मेहनत भी नहीं है ना तो इसे धूप में सुखाना है ना तो पंखे की हवा में रखने का वेट करना है। ऐसे कच्चे आम के अचार तो हम लोग बहुत तरीक़ों से बनाते हैं। मैंने भी बहुत अचार की वैरायटी अपने चैनल पर अपलोड की है, तो प्लीज़ आप एक बार चेकआउट कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये बहुत ही पसंद आया होगा, क्योंकि बहुत ही सिंपल है इसे बनाना और खाने में इसका जो टेस्ट है वो तो बहुत ही ज़्यादा शानदार है। तो आप इसे एक कांच की बोतल में भरकर स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। अगर आप इसको लंबे समय के लिए स्टोर कर रहे हैं ना तो इसे में तेल की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखें, तेल ऊपर तक भरेंगे तो ये अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा।
अधिक दिनों के लिए रखना है तो आप इसको थोड़ी देर के लिए धूप में भी सुखाकर उसके बाद इस तरीके का अचार आप बनाइएगा। तो ये अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, खाने में बहुत ही टेस्टी है, बनाने में उतना ही आसान है। तो उम्मीद है कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। ट्राई करने के बाद आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अचार की बहुत सारी रेसिपीज़ हमारे चैनल पर अपलोड है तो प्लीज़ आप एक बार चेकआउट कीजिएगा। अचार के मसाले का भी वीडियो हमने डाला हुआ है। अगर आप पापड़ भी देखना चाहते हैं तो वो भी हमने बहुत सारे वीडियो डाले हैं, तो आप एक बार जाकर चेक कीजिएगा और पसंद आएगी ना तो लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस तरीके की बहुत ही आसान, बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी देखने के लिए। तो चलिए हम मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।